मैं हूँ शैजादा खान और आप देख रहे हैं जारकन टाइम्स चार दिवसीय महापर्व छट उदैमान भगवान भासकर आराधना के साथ संपन छट वरतियों ने सोभाग कामना के साथ की कोसी भराई लोकास्था का महापर्व छट पूजा गुरुबार सुबा उदैमान भगवान भासकर को अर्द देकर सुर्यों पाशना के साथ संपन हुआ महापर्व छट पूजा में कोसी भराई का काफी महत होता है मानता है कि छट वरति सोभाग सुख समरिद्धी की कामना को लेकर अपने अपने घरों में कोसी भराई करती है वहीं छट घाटों पर भी है कोसी भराई की परंपरा सुर्य उपासना छट पूजा में छट वरति मनवांचित कल की कामना के साथ सोभाग समरिद्धी के लिए अपने अपने घर और छट घाटों पर कोसी भराई करते हैं कोसी भराई में मुख रूप से बारा गन्ने की आकिरती किसे कोसी तयार की जाती है जिसमें फल फूल के साथ परसाथ चड़ाया जाता है कोसी भराई में मिट्टी के हाथी स्वरूप का होना अत्य आवश्यक माना जाता है मानेता के अनुसार मिट्टी के हाथी के अंदर परसाथ के लावा गेहू अनाज आदी भर कर पूजा की जाती है जिससे घरों में धन धन बरकरार रहता है जारकन टाइम से अपरोज मली की रिपोर्ट